कि आप सब आज में आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे हम अपनी गाईडी का फ्लॉवल फिल्टर जो है उसमें से आयर बाहर निकाल सकते हैं देखें आप यह गाईडी स्टार्ट नहीं हो रही है इसके फ्यूल फिल्टर में जो है इसके फ्यूल लाइन में आयर आगे आगे आज हम देखेंगे कैसे इसका आयर निकाल सकते हैं इसके बाद हम आयर फिल्टर बॉक्स के सिक्रिवस निकाल देंगे इसके फ्यूल फिल्टर खोलने के लिए पहले आयर फिल्टर के सिक्रिवस खोलने हैं ताकि वहाँ पे थोड़ी काम करने के लिए जगह मिल सकें इसके बाद हम टर्बो चार्जर के आयर इंटेक फ्यूल संसर के पास जो सिक्रिवस होते हैं उनको अन्सिक्रिव कर देना है प्यूल फिल्टर सेंसर का प्लग अन प्लग करके उसके दो सिक्रिवस अन्सिक्रिव कर देने हैं हमें अब इसके बाद हम बैटरी निकल देंगे वहर अब हम जो है फ्यूल फिल्टर का एक सिक्रिव वहां पर होता है वह निकाल देते हैं फ्यूल फिल्टर से इसके बाद हम आयर फिल्टर की पाइपिंग निकाल देते हैं इसके बाद हम आयर फिल्टर की पाइपिंग इसके लिए हमको वहां पर एक दो बॉल्ट्स होते हैं एक जो मैं खोल रहा हूं और दूसरे उसके अपोजर साइड में वह दोनों हमें खोलने होते हैं ताकि हमें वहां पर और ज्यादा रूम मिल सके फ्यूल फिल्टर को निकालने के लिए अब हम आयर फिल्टर बॉक्स जो है उसको निकाल देते हैं बाहर यह निकल गया उसका आयर फिल्टर आयर फिल्टर निकालने के बाद हमें फ्यूल फिल्टर के दो फ्यूल पाइप सोते हैं वह हमें निकालने बाहर और जो रिटरन पाइप फ्यूल के लिए आती है उसको भी निकालना पड़ता है बाहर अजिए रिटरन फ्यूल पाइप जिसका फ्यूल जो रिटर में वापस आयल टैंक में जाता है कि अजिए कर जाद ही और जाता है कि ताकर दो खिए है रिटर है तो इन प्रेक्ट को अपनी एसम्बली से निकाल सकते हैं वहाँ पे एक संसर का है संसर का प्लग हमें निकालना पड़ता है इसके संसर के लिए और दूसरा इसके पावर सोरस के लिए जो नीचे की तरफ उसका रहता है अब दूनों निकालने बाढ़ते बाहर वहां पे कैमरा में ही पहुंचेगा वहां पे आप नहीं देख सकते हो वीचे होता है बहुत उसके कोश्च करूंगा मैं आपको दिखाने के लिए यह हम निकार रहे है बारत यह निकल गया हमरा फ्योल फिल्टर इसके बाद हम इसका जो इसमें से ओयल होता है वो निकाल देगी बाहर ताकि कोई इंप्योरिटी भी हो वो भी निकल जाएगी मैन वली हम इसको निकाल देते हैं इसका फ्योल सेंसर निकाल नेगी बाहर आए यह होता है इसका फ्योल सेंसर जिसमें तो पिन्स आगे होती है उसको अगज़त थोड़े इसके इंप्वर्टी हो वो भी हम निकाल देंगे और वापस इसमें फिक्स कर देंगे और अगर आयर भी होगा इसमें तो वो दुबारा से आप नहीं रहेगा कर दो दो आए लाग कर दो पाहिए कि अमस्ता मौली ऑफ। छाद सब्सांगा सकता नहां जड़ जड़ां समय तक शिया जड़ांप्षा नहां anch जड़ांगा नहां जड़ां सकाँ तक है कि अजाद见 जड़ांस बीजिशस सकतान है कि यह हैं उन्हें फिल्टर को साफ करके हम इसमें दुबारत से एड़िस्ट कर देंगे कि अध्यां शर्वाइं रहाँ आए यूश्ट को नहीं है में जेए आप है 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 आप अप भी फिल्टर रेंद नहीं थोड़ा सा आयल डालने डियसल डालना है हम यह कैसे कर सक्कूंड करेंगे हमेश सीरेंज की मदक से इस मेनली जो फिय डाल देंगे फिल फिल्टर में थाई कि समय आयर अगर बबीज दुवारा से ना बने अब हम फ्योल फिल्टर में डाल देंगे डिजल में बली पूरा इंजक्ट कर देंगे हम दोनु साइट से कर देंगे के बाद दूबार से हम वैसे ही रिकन्यक्ट सब कुछ कर देंगे लेकिन जो प्योल के लिए वह हम भी फिक्स नहीं करेंगे अपने होस से उसके बाद हम बैटरी लगा देंगे वापस वैसे ही सब कुछ फिक्स करना है जैसे हमने डेसंबल किया था वैसे हम यह हम लगा दिया आयर फोलो का सेंसर प्लग और हम एक बोटल यकीन ला सकते हैं जिसमें में हमको रिटरन फ्योल पाइप गुर्शा खोड़ी देर के लिए रखने उसके बाद हम प्रेस करते रहेंगे जब तब कि हम देखेंगे ऐर बबल जो फ्योल लाइन में वो कम नहीं हो जाए और फ्योल पाइपलाइन में आ जाए अगर फिर भी पॉंप करने से फ्योल ना आया तो हम वहाँ पे फ्योल आउटलेट पाइप को थोड़ा माउथ के साथ मूसे जो है फ्योल को सक कर सकते हैं ताके इसमें थोड़ा पूल बन सब्सक्राइब फिर से देखेंगे पॉंप करके कि फ्योल आया है नहीं या यह यह देखिया फ्योल आना स्टार्ट हो गया कि अ कि यहां पर आप देख सकते हैं कि देखो पाइप से जो है आयर बबल निकल रहे है थोड़ा कैमरा से देखता हूं अब देखिए आयर पुब्स निकल रहे है यह क्या जब देखता है अब हम स्टार्ट करके देखते हैं गाड़ी को यह जो है गाड़ी अप स्टार्ट होगे और इसके अब आजब देखिए निकल रहे हैं शिरू होगे देखिए अब हमने गाड़ी को रहे हैं और यह गाड़ी स्टार्ट कर देखिए अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर और सबस्क्राइब करना ना भूएए जाँ प्लीज़ और सबस्क्राइब कर देखिए